Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is SAHIL MALIK, your host and your vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको डॉग मेटिंग से रिगार्डिंग बहुत ही एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूं, जो कि आज मैं आपके साथ छह पॉइंट ऐसे डिस्कस करूंगा जो कि आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे ब्रीडिंग के अंदर। अगर आप एक ब्रीडर हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल प्रूफ होने वाली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है। और गाइस एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर गाइस आपको ये वीडियो एक परसेंट भी अगर नॉलेजफुल लगे, आपको ये हो कि हाँ मेरी नॉलेज में इंप्रूवमेंट आई है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर ना लगे तो हमारे चैनल को आपको सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले नंबर पे पॉइंट मैं आपको बता देता हूं कि गाइस वो ऐसा टाइम कौन सा है जब हमारे डॉग के अंदर, हमारे पपी के अंदर जो टेस्टिस होती हैं यानी टेस्टिकल्स होती हैं, वो कैसे वो डिसेंड करेंगी। इसका मतलब क्या है कि गाइस जब एक बच्चा पैदा होता है, जब एक पपी जब डेवलप होता है, तब उसकी बॉडी के अंदर, मेल की बात कर रहा हूं, मेल की बॉडी के अंदर वो टेस्टिस आपको अपीयर कब होंगे? तो मेरे प्यारे दोस्तों इसका आंसर है आफ्टर फाइव डेज ऑफ बर्थ, यानी जन्म के पांच दिन बाद आपको वो जो टेस्टिस है वो नजर आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन तो ये आता है, बहुत ही एक इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है। सेकंड नंबर पे आता है गाइस कि जब हम मेटिंग करवाते हैं तो हमें एटलीस्ट पता तो हो कि हमारे जो डॉग है, हमारे पास अगर मेल है, एक स्टड है, आप उसको स्टड पर्पस यूज कर रहे हो, तो उसके जो सीमन की जो क्वालिटी है, सीमन की जो वॉल्यूम है वो कितनी प्रोड्यूस हो रही है। तो बेसिकली गाइज अगर आप एक सक्सेसफुल एक ब्रीडिंग कर रहे हो तो गाइज आपको उसका सीमन इवेल्युएशन करवाना है। तो वो जो सीमन की जो वॉल्यूम रहने वाली है वो एक से पाँच एम एल के बीच बीच में रहती है। वो पाँच एम एल भी हो सकती है, तीन एम एल भी हो सकती है, चार भी, दो भी, एक भी हो सकती है, ठीक है। लेकिन अगर मीडियम है, तीन से चार है, तो वो एक आपका एक स्टड एक बेटर रिजल्ट प्रूफ करवाएगा, ठीक है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था, तो आपको सीमन इवेल्युएशन जरूर कराना है। थर्ड पॉइंट ये आता है कि यार साइट ऑफ डिपोजिशन क्या है। अब साइट ऑफ डिपोजिशन का मतलब क्या होता है कि अगर आपके पास एक मेल एक डॉग है, जब वो मेटिंग करता है तो जब आपको एटलीस्ट ये पता होना चाहिए जब वो मेटिंग करेगा जो वो सीमन है वो कहाँ पे डिपॉजिट होगा, तो इसी को हम बोलेंगे साइट ऑफ डिपोजिशन। अब मेरे प्यारे दोस्तों, फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स के अंदर एक यूट्रस नाम का एक पार्ट होता है, तो वहां पे जो भी सारा का सारा जो सीमन है उसको डिपॉजिट किया जाता है बाय योर मेल डॉग। यानी आपका जो मेल डॉग है जब वो कॉपुलेशन करेंगे, यानी जो रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस होती है, मेटिंग करेंगे, कोइटस करेंगे, तो मेरे प्यारे दोस्तों जो सीमन होगा वो यूट्रस के अंदर, यूट्रस के वहां उस पार्ट पे डिपॉजिट किया जाएगा आपके डॉग के द्वारा। थर्ड क्वेश्चन था ये। अब फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है कि ड्यूरेशन ऑफ कॉपुलेशन क्या है। यानी अगर हम dogs की बात करते हैं तो dogs के अंदर कितना ड्यूरेशन रहना चाहिए कॉपुलेशन का, मतलब वो कितने टाइम तक मेटिंग करते ही रहेंगे। तो ज़्यादातर वो बीस से तीस मिनट तो लेते ही लेते हैं, तो इतना तो देखो होना ही चाहिए। अगर इससे जल्दी हो जाएगा तो ऐसा हो सकता है कि आपको एक सक्सेसफुल प्रोजेनी ना मिले, सक्सेसफुल प्रेगनेंसी ना मिले आपकी फीमेल डॉग के अंदर, ठीक है। तो बीस से थर्टी, अ, मिनट्स के आसपास तो देखो टाइम लगता ही है, यही एक एक्यूरेट हम इसको मान के चलते हैं, एवरेज लेके चलेंगे।
आगे क्वेश्चन आता है कि हमें कितनी बार मेटिंग करवानी चाहिए, means how many times of mating. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप दो बार मेटिंग करवा सकते हो दिन में, कोई इशू नहीं आएगा, लेकिन आप अल्टरनेटिवली डेज पे कराओ तो उससे बेटर तो कोई बात है ही नहीं, ठीक है। तो आप दो बार करवा सकते हो, ठीक है। अगर मान लो अच्छे से नहीं हो पाई है तो आप उसको इवनिंग के टाइम भी रिपीट कर सकते हो। आपको क्या करना है, मेल और फीमेल को अलग छोड़ देना है एक पोजीशन पे, वो अपने आप ही उनकी जो फिजियोलॉजिकल जो भी प्रोसेसेस होती हैं वो करेंगे, हार्मोनल चेंजेस वगैरह की वजह से आराम से कोइटस वगैरह हो जाएगा, ठीक है। आगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास ये आता है कि वो डे कौन सा है ईस्ट्रस साइकिल का, जो कि फीमेल डॉग के अंदर ईस्ट्रस साइकिल होती है, तो वो डे कौन सा है जिस दिन हमको मेटिंग करवानी चाहिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप बिल्कुल ही ध्यान से सुनना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब आपकी फीमेल हीट में आती है तब उसका जो ग्यारहवां, बारहवां और तो तेरहवां जो दिन होता है, इन दिनों अगर आप मेटिंग करवाते हो तो आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा, यानी आपको बहुत ही हेल्दी बच्चे मिलेंगे, आपको पपीज बहुत ही एक अच्छे मिलेंगे, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैंने आपको छह ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए हैं जो आपको कोई भी नहीं बताएगा। हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर हम इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ले बताते हैं जो कि वेटनरी फील्ड के अगर आप एक स्टूडेंट ही क्यों ना हो, आपकी नॉलेज को भी इम्प्रूव करेंगे। और साथ में अगर आप एक ब्रीडर हो, एक ओनर हो, तो एटलीस्ट कम से कम आपकी नॉलेज में ये तो रहेगा ना कि यार डॉग की ब्रीडिंग के लिए क्या-क्या पॉइंट्स ज़रूरी हैं। अगर आप ब्रीडिंग करवाते हो, अगर आपके पास एक खुद एक मान लो स्टड है हमारे घर में, आप एक स्टड डेवलप कर रहे हो, अपने डॉग को एक अच्छा हेल्दी बना रहे हो, तो कम से कम इतना तो नॉलेज आपको होनी ही चाहिए, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो बस इतनी ही थी, लेकिन मेरी तरफ से मैंने पूरा एफर्ट डाला है आपको नॉलेज देने के लिए। ये जो छह पॉइंट है आपको लर्न भी रहेंगे, ज़्यादा लंबी नहीं खींच रहा वीडियो को, वरना पॉइंट्स तो और भी बहुत सारे हैं, लेकिन धीरे-धीरे हम सभी आपको बताते रहेंगे। तो हमारे चैनल से आप बने रहिए। अगर आपको नॉलेजफुल लगी है इस वीडियो, ये वीडियो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।